Good morning students. Now start lesson 11 rest and recreation. तो आपने इस लेसन में आउटडोर Games, इंडोर Games पढ़े, other activities for recreations, painting, singing, listening to music, dancing, reading, playing games on compu on the computer. Indoor activities देखी, फिर आउटडोर में आप लोगों ने देखी ज़ू जाना, picnic, holidays. We like going to fairs and watching puppet shows also. और आज हम करने जा रहे हैं पेज नंबर 65 पे tick the correct answer and fill in the blanks. बच्चों बोथ वर्क आपको, दोनों ही वर्क आपको अपनी नोटबुक में करने हैं, फेयर नोटबुक में करने हैं। स्टार्ट करते हैं। Tick the correct answer. Dash is an indoor activity. Number 1 A है solving solve puzzles, number 2 playing cricket, number 3 and C going for a picnic. इनमें इंडोर एक्टिविटी क्या है बच्चों? प्लेइंग क्रिकेट करोगे तो आउटडोर गेम हो जाएगा। गोइंग फॉर अ पिकनिक वो भी मैंने अभी आपको बताया कि आउटडोर घर से बाहर जाना पड़ेगा। इंडोर एक्टिविटी आपकी solve the puzzle, solving puzzle, puzzle को सॉल्व करना, ठीक है। नंबर ए ऑप्शन आपका राइट है। Number 2 in is an outdoor activity. Read number A reading a book, number B playing football, number C watching TV. Reading a book भी आप अपने घर में ही करोगे, वॉच द टीवी भी अपने घर में ही देखोगे, बट प्लेइंग फुटबॉल अपने घर में नहीं कर सकते। डैट मीन्स ये क्या है, आउटडोर एक्टिविटी है। तो B option is right. Number 3 outdoor game help us to stay happy करता है, बिजी करता है या फिट रखता है। अगर हम आउटडोर Games खेलते हैं तो हम क्या रहते हैं, फिट रहते हैं, थोड़ा हमारा क्या हो जाता है, एक्सरसाइजेज हो जाती हैं, तो हम फिट हो जाते हैं। Number 4 we also go to the dash on holidays. Holidays होते तो क्या हम हॉस्पिटल जाते हैं? नहीं। बैंक बिल्कुल नहीं। तो हॉलीडेज़ में हम सब कहाँ जाना पसंद करते हैं, ज़ू जाते हैं, ठीक है। तो B option is right answer. तो स्टूडेंट ये था आपका टिक द करेक्ट आंसर्स। जिसके रह गए हैं वो एक बार और देख लेते हैं। Dash is an indoor activities, तो number A option is a right, solving solve puzzles. Okay, number 2 है dash is an outdoor activities, तो B option playing football is a right answer. Playing football पे आप राइट कर लीजिए। नंबर 3 है outdoor game help us to stay and healthy, तो इसमें क्या लिखेंगे हम लोग, C option fit. Number 4 है we also go to the dash on holiday, तो इसमें भी बी ऑप्शन राइट है, कौन सा, जू।
नेक्स्ट है B exercise, fill in the blanks with suitable words from the box. देखिए एक बॉक्स आपको हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, उसमें hockey, tired, indoor and field दिया हुआ है। इस हेल्प बॉक्स को हमें अपने ये जो सेंटेंस दिए हैं इसमें फिल करना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Number one, we get dash after work and study all day. सारा दिन पढ़ने से हम क्या हो जाएंगे? सारा दिन अगर हम पढ़ते ही रहेंगे, वर्क करते रहेंगे, स्टडी करते रहेंगे तो क्या हो जाएंगे? टायर्ड, थक जाएंगे। T I R E D, tired. Number two, carrom and chess are dash games. तो बच्चों ये कौन से Games हैं? चेस भी आप अपने घर के अंदर खेलते हो और कैरम भी खेलते हो, that means ये इंडोर Games हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? Indoor games. Number three, we go to a dash to play outdoor games. अगर आपको आउटडोर Games खेलने तो हमें कहाँ जाना पड़ेगा? फील्ड में जाना पड़ेगा। F I E L D, field, मैदान में जाना पड़ेगा। Dash is an outdoor game. इनमें से कौन जो बच्चा है बच्चों आउटडोर गेम कौन सा है? अगर मैंने यहाँ क्रिकेट दिया होता तो भी वो आउटडोर था, यहाँ पे हॉकी दिया हुआ है तो उसका आंसर क्या होगा? Hockey. Hockey is an outdoor game. Okay students, ये आपके फिल इन द ब्लैंक्स हो गए। एक बार और कर लेते हैं। यही आपका असाइनमेंट है। टिक द करेक्ट आंसर आपको अपनी बुक में करने हैं पेज नंबर 65 पे, और फिल इन द ब्लैंक्स आपको अपनी फेयर नोटबुक कॉपी में करने हैं और मुझे सेंड करने हैं। स्टार्ट करते हैं F I B one again. Number one, we get tired after work and study all day. Number two, carrom and chess are indoor games. Number three, we go to a field, we go to a field to play outdoor game. Number four, hockey is an, hockey is an outdoor games. Okay students, ये वर्क करके आप मुझे सेंड करिए। बाय।